चीहां आज हम आपके बीच बात करने वाले हैं खान फैमिली के बारे में ये कौन नहीं जानता कि खान फैमिली एक ऐसी फैमिली है जिनकी चर्चा हर किसी के जुबा पर होती है ये कौन नहीं जानता कि खान फैमिली की बाते हर कोई अपनी जुबा पर लेकर आता है और इसके बाद हर कोई ये ही कहता है कि भाई फैमिली हो तो खान फैमिली की जैसी मिनी इंडिया कहलाती है खान फैमिली सलमा हेलेम से लेकर सलीम खान अरपिता खान, अल्विरा खान, अतु लगनी होतरी, आयुश शर्मा, आयल शर्मा से लेकर सलमान, सोहल, अरबास खार इन सभी की ये फैमिली है जो है बॉलूर की फेबरेट फेमस फैमिली ऐसे में इन फैमिली के रिष्टों के बारे में हम बात करेंगे इसी की साथ इस फैमिली से जोड़ी कुछ टॉप हिडन सिक्रेट्स हम आपको बताएंगे फ्लैश बैक की तरफ ले चलेंगे आपको खान फैमिली के रिष्टे की सच्चाई बताएंगे आज हम आपको देने वाले हैं जानकारी खान फैमिली को लेकर खान फैमिली में कैसे इन सभी सितारों, कलाकारों और कलाकारों के रिष्टिदारों की बाते अक्सर होते आई हैं तो देखिए हमारी खास रिपोर्ट दोनों सौतन नहीं बल्की बेहने हो आज इस रिपोर्ट में हम आपको सलमा हेलेन के रिष्टे के उस कड़वे सच से रूबरू कराएंगे जो सालों पुरानी उनकी जिन्दगी से चुड़ी हुई है सलमा के हस्बेंट सलीम ने जब हैलेन के साथ शादी करने का फैसला लिया था तब सलमा ने शाया धिया अपने हस्बेंट से ये उम्मीद की हो खेर जो सच है वो सच है दोनों ने शादी करने का फैसला लिया था हैलेन के financial condition को संभालने के लिए उन्हें सहारा देने के लिए उन्हें घर देने के लिए उनके जिन्दगी में खुश्यानाने के लिए सलीम ने उनका साथ दिया और उनका यही दर्या दिली अंदाज शायद आखिरकार उनके बच्चों को मश्पूर कर गया हैलन को अपनाने वाल इस रिपोर्ट में आज जो हम आपको सच बताने वाले हैं मुसल्मा हैलन और सल्मा से जादा खास तोर पर जुड़ा है आम तोर पर कोई भी महीला शायद अपने हस्बिन को किसी और महीला के साथ ना देखना चाहे लेकिन उस वक्त आई मीडिया रिपोर्ट की मारे तो हैलन के साथ सल्मा का रिष्टा भले ही बिगड़ा हुआ हो हेलन से सल्मान खान तब बच्पन के दुनों में खफा भी रहें अपनी सौतेली मा हेलन के लिए साथ उन्हे सलीम के शायद देखना पसंद ना कर पाए हो सल्मान क्योंकि अपनी मा सल्मा के आँखों में आसो किसी वज़ा से सल्मान कभी न देख वाए फूट फूट कर रोने के बाद सलमान खार ने अपनी मा का दर्द समशने के बाद किसी तरह से अपनी मा को संभाला अपने भायों के साथ और आखिर काड धीरे धीरे हैलन की अच्छाई ने सलमा को भी उन्हें स्विकारने पर मश्वूर कर दिया और तो और सलमान खान ने भी हैलेन अपनी सोतेले मा को स्विकार कर लिया जिसकी बाद वो कड़वा रिष्टा इस तरहा प्यार में तब्दील हुआ कि उसके बाद शायद ही कभी आपने या किसी ने हैलेन और सलमा को सोतेले रिष्टे को निभाते देखा हो सगे रिष्टे से भी बढ़कर मा बेटे की तरह ये दोनों हमेशा नसर आए हैलेन के लिए सलमान का सम्मान उतना ही बरकरार है जितना अपनी सगी मा सलमा के लिए बतादे आपको सलमा खान का असली नाम सूशीला है जिन्होंने सलीम खान के साथ शादी के बाद सलमा नाम में अपनी पहचान बनाई सल्मान अपने छोटे बाई सोहल और अर्बास खान के साथ गोदलीवी बहन अर्पिता खान और अलवीरा खान के साथ पूरे परिवार को संभालने के लिए हमेशा खुद को तटपर रखते नसर आए नबे की दशक में बॉलोड में एक के बाद एक हिट फिल में देने के साथ जब सल्मान खान ने अपने परिवार के मश्बूती को समझा कि प्याहरी है वो जो उनके परिवार को हमेशा एक साथ जोड़ कर रख सकता है तब सल्मा और हैलेन के बीच का रिष्टा धीरे धीरे सुलशने लगा और सलीम का अपनी दोनों पत्नियों के साथ एक ही छट के नीचे रहना हर किसी के लिए एक इंस्पिरेशन भी बन गया अजबले ही खान परिवार में कई बार खटा सामने आती हो लेकिन सल्मा और हैलेन एक दूसरी के साथ बहनों के तरह नज़र आती हैं सल्मान खान अपने पिता और अपनी दोनों माओं के साथ ऐसे नजर आते हैं मानो कभी उनकी दोनों माओं में कोई लडाई ही ना हो यही वज़े है कि सल्मान खान की फैमिली को मीने इंडिया भी कहा जाता है हेलेन सलीम का रिष्टा चुड़ा हेलेन ने कभी भी सलमान सोहल अरवास को सौतेले बच्चों की तरह नहीं बलकि अपने सगो बच्चों से भी साधा प्यार दिया सगे बच्चे की तरह उन पर लाड लुटाया और सल्मा के बच्चों को ही अपना बच्चा मान लिया और उनकी मा का दर्ज़ा खुद को दे कर हमेशा मा की तरह मंता लुटाया सलीम की पूरी फैमिली को अपना कर सलीम की तरह ही सलमा ने उनके परिवार को अपना माना जिसके बाद सालों सालों तक खान परिवार में ये रिष्टा बरकरार है पूरा का पूरा परिवार एक दूसरे के साथ है अतुलगनी होतरी जो की घर के बड़े दामाद है आयुशर्मा जो घर के छोटे दामाद है अपने परिवार का ऐसी ही खयार रखते हैं सल्मान खान की आने वाली फिल्म भारत है जिसमें कर्ट्रीना कैफ साथ नजर आएंगी जनके साथ सल्मा और हेलेन का रिष्टा उतना ही खास है और तो और बात की चाए अडबास की रूमोर्ट गर्फेंट जौजिया का तो जौजिया का भी रिष्टा हान परिवार के साथ काफी जुड़ा है हान परिवार के साथ बॉल्ल्य इनलस्ट्री का भी लगाव काफी खास है यूलिया वंतूर हो सुनाक्षी सिनह हो डेजिश शाह हो या फिर संगीता भिजलानी सलमान की सभी हसिनाओं के साथ खान परिवार करिष्टा उतना ही गहरा है आपको हम ये भी जानकारी चरूर देना चाहेंगे सलमान खान की नाराजगी जब खत्म हुई हैलन से इसके बार हैलन के लिए सलमान का प्यार इसकदर बढ़ता चला गया कि खुले आम स्टेश पर भी दोनों ने एक बार पफॉर्मेंस पड़े ही प्यार भने अंदाज में मा बेटे के रूप में दिया आज की डेट में हैलन और सलमा में कोई भी अंतर नहीं करने वाले सलमान खान ने बॉलोड में एक ऐसी पहचान बना ली है कि खान परिवार के सम्मान में मानो हर सितारा जूब रहता है खान परिवार में जो एकता है वो ऐसा मिसाल है जिसे देख तमाम परिवार वाले सीख लेते हैं कपूर फैमली हो या फिर नवाब फैमली हो या फिर बच्चन फैमली सभी के साथ खान परिवार का रिष्टा खास ही रहा है ये बात अलग है कि आज बच्चन परिवार खान परिवार खुले तोर परामने सामने नहीं आता एक दूसरी के साथ लेकिन खान परिवार ने कभी भी एक दूसरी से अलग हट कर एक दूसरी के खिलाब कुछ नहीं कहा भाई आज के हमने प्रोग्राम खान फैमिली में बात की, हान स्पेशल प्रोग्राम में बात की, हान फैमिली को लेकर सलमान खान के मिने इंडिया फैमिली के बारे में मुंबई में जिनकी फैमिली एक साथ रहती है, सभी धर्म के परिवार वाले एक साथ रहते हैं, ये मिसाल है बॉलूट के लिए कैसे एकता के साथ परिवार में अगर प्यार हो भरोसा हो एकता हो तो फिर कोई धर नहीं कुछ भी नहीं होता वाके में यह प्यार जो है सलमान खान की फैमिली में सभी को कहीं न कहीं करता है इंस्पायर यह प्यार जो सलमान खान की दोनों मावों में है चो कभी एक दूसरे को देखना शायद ही पसंद करती होंगी जिनके लिए नाराजगी सलमान खान की दिलों में थी वो सलमान खान आज अपनी स्टेप मदर्स हेलें को भी अपनी सगी मा सलमा के बरावरी करता वज़ो देते हैं, प्यार देते हैं प्यारी है जो एक मा को ममता की मुरत बना देता है प्यारी है जो की पति-पत्नी के रिष्टे को और भी जादा गहरा करता है प्यारी है जो सलमान अपने परिवार और बॉल्लवुड परिवार पर लुटाते हैं वक्त आ गया है अब इसी के साथ खान स्पिशल शो का यहीं देयन करने का तो मुझे दीजिए यहीं पर इजाज़त बाकी की खबरों के साथ अपडेटेड रहें आप हमारे शानल नेक्स्ट नाइज में नमस्कार अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्क्रिप्ट राइडर तो हमेज संपच करें अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और बिपोदर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्कुर्प राइडर, तो हमें संपच रहें